हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News और ऐप पर भी आप ये वीडियो देख रहे हैं। तो ये है Weekly Current Affairs और कब का है? 4th week May 2024 का है। ठीक है, तो पिछले एक सप्ताह के जितने भी करंट अफेयर्स हैं उन सबको एक बार रिवाइज करेंगे आपके एग्जामिनेशंस के लिए। तो शुरू करते हैं और सबसे पहले वो जो टॉप टेन स्टूडेंट हैं जिन लोगों ने पिछले सप्ताह टेस्ट दिया था ऐप पर, वीकली टेस्ट, उनके रिजल्ट मैं बता दूं वो टॉप टेन कौन-कौन से आए हैं। तो ये पूरी लिस्ट है, एक एक करके पहले नाम बोल देते हैं, फिर आगे करंट अफेयर्स बताएंगे आपको, शुरू करेंगे, रिवाइज करेंगे। तो पहले स्थान पर चंदन कुमार हैं, दूसरे पर सुधीर कुमार, तीसरे पर ज्योति सिंह हैं, चौथा स्थान प्राप्त किया है पप्पू सहनी ने, पांचवा अमीषा मौर्य, छठा है शिव नारायण कुमार कुशवाहा, सातवां स्थान है वर्षा कुमारी का, एट्थ स्थान पर आया है अखिलेश कुमार ने, नाइन्थ स्थान है नरेंद्र प्रताप और टेंथ स्थान है विनय चौरसिया। तो आप सभी को बहुत बहुत बधाई हो, आप लोग टॉप टेन आए हैं। Weekly current affairs टेस्ट जो कि ऐप पर होता है, जिन लोगों ने मेंबरशिप लिया हुआ है करंट अफेयर्स का वो दे सकते हैं। और इस सप्ताह का भी करंट अफेयर्स का टेस्ट वो अवेलेबल हो चुका है ऐप पर। ठीक है, तो शुरू करते हैं करंट अफेयर्स। और सबसे पहले आज हम लोग अंतर्राष्ट्रीय संगठन लेंगे और इसका PDF भी अवेलेबल है, लेकिन जिन लोगों ने मेंबरशिप लिया वो डाउनलोड कर सकते हैं ऐप के ज़रिए। मेंबरशिप करंट अफेयर्स का मात्र सौ रुपये में मिल जाता है और पिछले भी कंटेंट मिल जाते हैं, अगले भी मिल जाते हैं, पूरी तैयारी करंट अफेयर्स की शानदार हो जाती है। तो शुरू करते हैं अंतर्राष्ट्रीय संगठन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेंगे। कौन सा यूरोपीय देश अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का निन्यानवेवां यानी नाइन्टी नाइन्थ अस्थायी सदस्य बन गया है? आंसर होगा इसका स्पेन। ठीक है, I S A short में कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, अंग्रेजी में कहते हैं इंटरनेशनल सोलर अलायंस। तो उस पर सिग्नेचर अब तक एक सौ उन्नीस देशों ने कर लिया है, लेकिन उसको रेटिफाई करना होता है देशों के लिए, यानी जो दस्तावेज जमा करने होते हैं कि हमारी सरकार ने ओके कर दिया है, हमारी संसद की ओर से ओके है, तो ये निन्यानवेवां देश बन गया है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट बात है। I S A का मुख्यालय कहाँ है? मुख्यालय है गुरुग्राम में। ओके, I S A का गठन कब हुआ था? तीस नवंबर दो हज़ार पंद्रह को हुआ था। फ्रांस और इंडिया ने मिलकर पेरिस में किया था गठबंधन का ऐलान। स्पेन कहाँ पर है एक बार मैप के जरिए भी दिखाते हैं। प्यारा भारत है, स्पेन है यूरोप में। यूरोप में यहाँ पर आप देख रहे हैं इस जगह पर यह है स्पेन। आ, इसकी राजधानी है मैड्रिड। पड़ोसी देश इसकी कहेंगे पुर्तगाल है और इधर है ये फ्रांस, और ये वाला जो है वो मेडिटेरियन सी है, भूमध्य सागर है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के विदेश मंत्रियों की परिषद की मीटिंग कहाँ पर हुई? मई दो हज़ार चौबीस में, जिसमें भारत की ओर से राजनयिक दम्मू रवि ने हिस्सा लिया है। आंसर का अस्ताना कजाकिस्तान में। ठीक है, क्या चर्चाएं हुई हैं? देखिए, जो अगली राष्ट्राध्यक्षों की मीटिंग होने वाली है उसको लेकर तैयारी की गई है।
इसमें। ओके, तो शंघाई सहयोग संगठन उसकी स्थापना को हुई थी 15 जून 2001 को, मुख्यालय बीजिंग में है। और इस वक्त 2024 में अध्यक्ष कौन है एससीओ का? तो वो है कजाकिस्तान, जहां पर ये मीटिंग हुई है। ओके, तो शंघाई सहयोग संगठन उसमें कितने मेंबर कंट्रीज़ हैं वो भी देख लेते हैं एक एक करके। तो प्यारा भारत है और साथ में ये जो अभी कलरफुल दिख रहा है ये सारे जो देश हैं वो हैं शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स। ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना है कौन कौन है। तो ये चाइना हो गया, रशिया हो गया, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान यहाँ पर है, ये उज्बेकिस्तान हो गया, इंडिया, पाकिस्तान और ईरान। आखिरी जो मेंबर बना था वो ईरान था। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेंगे हम लोग। किस इंटरनेशनल कोर्ट के मुख्य अभियोजक ने इजराइल के प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू, रक्षा मंत्री और हमास नेताओं के खिलाफ गिरफ्तारी का वारंट जारी किया? आंसर होगा इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट। ठीक है, ये आईसीसी ने जारी किया है, यानी इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने जारी किया है। क्यों किया है? तो ये मानवता के खिलाफ अपराध को लेकर मामला यहाँ पर बनाया गया है। कौन कौन है, किन किन पर, तो देख रहे हैं आप, बेंजामिन नेतन्याहू प्राइम मिनिस्टर हैं इजराइल के, इजराइल के रक्षा मंत्री हैं योव गैलेंट, हमास का जो चीफ है इस्माइल हनिये, ये वाला है, क्या नाम है, इस्माइल हनिये वो। इसके अलावा गजा में जो लीडर है यहिया सनवार, ये हो गया, और मोहम्मद दीफ जो कि मिलिट्री कमांडर है हमास का। तो इन सब की गिरफ्तारी के लिए डिमांड की गई है आईसीसी से, international criminal court. International criminal court जो है ना वो है कहाँ पर, द हेग नीदरलैंड में है, वहाँ भी चलते हैं नीदरलैंड, ये प्यारा भारत है, और यूरोप में यहाँ है नीदरलैंड, ये वाला जो देख रहे हैं आप। ठीक है, तो यहीं पर है द हेग, और उसी द हेग में ये मुख्यालय है आईसीसी के। यहाँ पर हम बात क्या कर रहे हैं, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट की बात कर रहे हैं। ठीक है, ये अदालत इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस यानी आईसीजे से अलग है। आईसीजे का काम क्या होता है कि दो देशों के बीच में अगर कोई संधि है, कोई डिस्प्यूट है, उसको निपटारा करना, और आईसीसी का जो काम है वो है मानवता या सामूहिक अपराध या इस तरह के जो जघन्य अपराध है उसके मामले में सुनवाई करना। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण बात है, कुछ इंपॉर्टेंट बातें भी है। प्रेसिडेंट हैं भी टोमोको अकाने, सदस्य देश 123 हैं, स्थापना हुई थी 1 जुलाई 2002 को, और ये इंटरनेशनल ट्रीटी एक है Rome statute of the international criminal court, उसके तहत बना था और साइन किया गया था 1998 में। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण बात है। इस तरह के मामले यानी genocide, crime against humanity, war crime और क्राइम ऑफ एग्रेशन, तो इन सब मामलों की सुनवाई यहाँ पर होती है। क्लियर हो गई बात। एक और बात मैं बताऊं कि इजराइल के खिलाफ आईसीजे ने भी एक फैसला सुनाया है, मतलब आईसीसी में तो अभी मामला गया है, आईसीजे में एक फैसला सुनाया है कि वो जो हमला कर रहा है गजा के रफ़ा इलाके में, तो वहाँ हमला बंद कर दे। तो वो यूनाइटेड नेशंस की एजेंसी है, उसने आईसी आईसीजे ने वो ऑर्डर दिया। यहाँ पर आईसीसी की बात कर रहे थे। क्लियर हो गई बात? चलिए अब वो तो अंतर्राष्ट्रीय संगठन से रिलेटेड कंटेंट था, अब ये विदेश से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेते हैं। ताइवान के नए राष्ट्रपति कौन बन गए हैं? आंसर होगा, क्या नाम होगा? लाई चिंग ते। क्या नाम है? लाई चिंग ते। तो इन्होंने शपथ ले ली है और इनको विलियम लाई के नाम से भी जाना जाता है। 20 मई को राष्ट्रपति पद की शपथ ली, जनवरी में इन्होंने चुनाव जीता था। अगला क्वेश्चन, चीन ने दंडित करने के उद्देश्य से मई 2024 में अपने किस पड़ोसी देश को घेर कर युद्धाभ्यास शुरू किया है? आंसर होगा ताइवान। मतलब युद्धाभ्यास हो भी क्या? देखिए हुआ ये कि चीन विरोधी नेता हैं विलियम लाई चिंग ते, तो वो जब वियतनाम के राष्ट्रपति बने तो उन्होंने ऐलान किया कि हम चीन से डरने वाले नहीं हैं। तो इसी को लेकर ये दंडित करने का काम करने के दंडित करने के उद्देश्य से चीन ने चारों तरफ से घेर लिया था। अब वियतनाम सॉरी ताइवान भी चलते हैं, ये प्यार भारत था और यहाँ पर ये ताइवान, ठीक है, और ये है चाइना, ओके। तो इसको चारों तरफ से यहाँ पर ये घेर लिया गया था और यहाँ युद्धाभ्यास किया चाइना ने, दो तीन दिन, दो दिनों तक यह किया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। किन तीन देशों ने एक साथ फिलिस्तीन को देश के रूप में मान्यता देने की घोषणा की है मई 2024 में? आंसर क्या होगा? आंसर होगा नॉर्वे, आयरलैंड और स्पेन। ये तीन देश हैं जिन्होंने कहा है कि फिलिस्तीन को मान्यता दे रहे हैं एक देश के तौर पर। देखिए अभी तक फिलिस्तीन जो है ना उसको मान्यता नहीं है दुनिया में एक कंट्री के तौर पर। बहुत सारे देशों ने तो दिया हुआ है, भारत जैसे करीब 140 के आसपास देश हैं जिन्होंने मान्यता दिया हुआ है। हालांकि यूनाइटेड नेशंस की ओर से मान्यता अभी तक पूर्ण सदस्यता की नहीं मिली है, मतलब एक देश के तौर पर मान्यता नहीं है। कौन कौन से देश है? नॉर्वे, आयरलैंड और स्पेन। तो उनको भी देख लेते हैं मैप के ज़रिए, समझ लेंगे आप ज्योग्राफी को भी। ये प्यारा भारत है और यूरोप में ये तीनों देश हैं। नॉर्वे की राजधानी क्या है? ओस्लो। यहाँ के सम्राट होते हैं, क्या नाम है? हेराल्ड वी. प्राइम मिनिस्टर हैं जोनास गहर स्टोर, ओके। अगला है आयरलैंड। आयरलैंड की राजधानी क्या है? डबलिन। प्राइम मिनिस्टर यहाँ के साइमन हैरिस। और ये रहा स्पेन, इसकी राजधानी क्या है? मैड्रिड। यहाँ के सम्राट हैं फिलिप सिक्स और प्राइम मिनिस्टर हैं पेड्रो सांचेज। और हाँ, महत्वपूर्ण बात, 140 से अधिक देशों ने मान्यता दे रखी है, लेकिन संयुक्त राष्ट्र में फिलिस्तीन अभी पूर्ण सदस्य नहीं है, एक देश के तौर पर मान्यता नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वियतनाम के नए राष्ट्रपति कौन बन गए हैं? नाम है इनका टो लैम। क्या नाम है? टो लैम। तो ये राष्ट्रपति बन गए हैं वियतनाम के। बाईस मई को इन्होंने शपथ ली है, ठीक है। वियतनाम भी देख लेते हैं मैप के जरिए। ये रहा प्यारा भारत और वियतनाम यहाँ पर है, ये वाला जो देख रहा है आपको। इसकी राजधानी हनोई। मुद्रा है वियतनामी डोंग। क्या है? डोंग।
पड़ोसी देश की बात करेंगे तो इधर चाइना है, लाओस है, ये कंबोडिया है, ठीक है। समुद्र की बात करेंगे तो ये साउथ चाइना सी है और ये गल्फ ऑफ थाईलैंड है। अगला क्वेश्चन लेंगे, ईरान के नए अंतरिम राष्ट्रपति कौन बन गए हैं? तो मोहम्मद मोखबिर, मोखबर, क्या नाम है? मोहम्मद मोखबर। देखिए इब्राहिम रईसी इससे पहले राष्ट्रपति थे, उनका निधन हो गया था। 19 मई को उनका हेलीकॉप्टर क्रैश कर गया था जब वो आ, यात्रा कर रहे थे उसी के दौरान, और उसके अगले दिन 20 मई को ये फाइनली पता चला कि हाँ डेथ हो गई है। किन की डेथ हुई? इब्राहिम रईसी, जो उस वक्त के राष्ट्रपति थे पहले। तो उसके बाद इनको मोहम्मद मोखबर को अंतरिम राष्ट्रपति चुना गया है और 50 दिन में यहाँ पर चुनाव अनिवार्य होता है। तो इब्राहिम रईसी जो है वो अजरबैजान, ये एक प्रांत है इसका भी, अजरबैजान तो देश भी है, साथ में एक प्रांत भी है। तो यहीं से वो लौट रहे थे इधर सीमा से ही, और इसी दौरान यहाँ घटना हो गई थी। ईरान की राजधानी क्या है? तेहरान है। अगला क्वेश्चन, किस देश के दिवंगत राष्ट्रपति डॉक्टर सैयद इब्राहिम रईसी का निधन पर भारत सरकार ने 21 मई को राजकीय शोक घोषित किया और तिरंगा यानी राष्ट्रीय ध्वज झुका दिया? आंसर होगा इसका ईरान, ठीक है। तो 21 मई को पूरे देश में जो हमारा तिरंगा है वो आधा झुका रहा था राजकीय शोक के तौर पर। हमारा मित्र देश है ईरान। अगला क्वेश्चन, अमेरिका द्वारा 45 साल पहले निर्मित हेलीकॉप्टर का नाम बताएं जिसके क्रैश होने की वजह से ईरानी दिवंगत राष्ट्रपति रईसी की मृत्यु हो गई थी। आंसर होगा बेल 212। क्या है? बेल 212। ये एक यूटिलिटी हेलीकॉप्टर है जो लोगों को लाने ले जाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसमें हथियार भी लगा सकते हैं। इसको American aerospace company Bell Textron Bell Textron ने बनाया था। इसका उत्पादन 1968 से लेकर 1998 तक हुआ था और उत्पादन बंद बंद हो चुका है। और जब ईरान में इस्लामिक क्रांति हुई थी उससे पहले का ये हेलीकॉप्टर है, वही यूज़ कर रहा है। और ईरान जो है ना वो कोई हेलीकॉप्टर खरीद नहीं सकता है, ये ख़राब हो जाए तो इसको पार्ट्स भी दुनिया में नहीं खरीद सकता, क्योंकि अमेरिका और यूरोपीय देशों ने, बहुत सारे देशों ने उस पर बहुत सारे प्रतिबंध लगाए हुए हैं। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस देश के बायरकटार अकिंसी ड्रोन ने ईरानी दिवंगत राष्ट्रपति रईसी के दुर्घटनाग्रस्त हेलीकॉप्टर को ढूंढ निकाला? आंसर होगा तुर्की। तो ये है ये ड्रोन। इस ड्रोन का इस्तेमाल रूस ने यूक्रेन पर भी कर रहा है और इस ड्रोन की बदौलत भी रूस को बहुत मदद मिली है वहाँ पर आगे बढ़ने में यूक्रेन में, ठीक है। तो इसी हेलीकॉप्टर ने ढूंढा, इसमें हीट का पता लगाने या कहीं से अगर गर्मी आ रही है तो उसका पता लगाने में इसमें बहुत बड़ी क्षमता है। अगर ज़रा सा भी अगर कहीं हीट निकल रही है तो तो ये बादलों के ऊपर से उड़ रहा था और उससे पता चला कि इस लोकेशन पे हीट है, यानी कि हेलीकॉप्टर जो है जल रहा है और उसके मलबे अभी भी गर्म है। तो उसके बाद इसने डिटेक्ट किया और फिर 12 घंटे बाद, दुर्घटना के 12 घंटे बाद वहाँ पर बचाव दल पहुँच सका। तब तक तो हेलीकॉप्टर खाक हो चुका था, डेथ हो चुकी थी ईरानी राष्ट्रपति की, इब्राहिम रईसी की। अगला क्वेश्चन लेते हैं, ईरान में दिवंगत राष्ट्रपति इब्राहिम रईसी व अन्य के निधन पर शोक व्यक्त करने के लिए भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? आंसर होगा जगदीप धनखड़। कौन? जगदीप धनखड़, भारत के उपराष्ट्रपति, वही वहां पर पहुंचे थे। ठीक है, ये एक महत्वपूर्ण बात है। ये आप फोटोग्राफ भी देख रहे हैं। 22 मई को तेहरान में एक आधिकारिक शोक समारोह हुआ था, उस दौरान मौजूद थे वो। इस तरह के सवाल एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन, विश्व का सबसे ऊंचा प्रतियोगिता स्विमिंग पूल किस देश में खोला गया? आंसर का भूटान। भूटान की राजधानी थिम्पू में। ठीक है, कहाँ पर? भूटान की राजधानी थिम्पू में, और ये 8200 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। तो ये है भूटान और यहीं पर 8200 फीट की ऊंचाई पर, मतलब समुद्र तल से ऊंचाई, तो वहाँ पर ये प्रतियोगिता स्विमिंग पूल है। ठीक है, वैसे वहाँ होटलों में स्विमिंग पूल है, लेकिन कंपटीशन के लिए कोई स्विमिंग पूल नहीं है, और वो यहाँ पर स्थापित किया गया है थिम्पू में, जो यहाँ पर ये राजधानी है थिम्पू। ठीक है, भूटान की राजधानी थिम्पू है और यहाँ के किंग कौन है, राजा कौन है? जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक। क्या नाम है? जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक। और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं शेरिंग तोबगे। क्या है? शेरिंग तोबगे। मुद्रा है यहाँ की नुगल ट्रम्प। अगला क्वेश्चन लेंगे हम लोग। क्वेश्चन होगा, किस देश की राजधानी बिश्केक में अंतर्राष्ट्रीय छात्रों पर हमले के बाद भारत और पाकिस्तानी दूतावास ने अपने अपने छात्रों से घर के अंदर ही रहने को कहा? आंसर होगा इसका किर्गिस्तान। कहाँ पर ये? किर्गिस्तान। ये है सेंट्रल एशिया में। ये एक लैंड लॉक्ड कंट्री है, एक बार देख भी लेते हैं उस देश को, प्यारा भारत है। और अब चलते हैं सेंट्रल एशिया की ओर, और सेंट्रल एशिया में है कौन सा देश? ये देश है किर्गिस्तान। तो हम लोग ये देखेंगे, ये वाला जो ग्रीन वाला देख रहे हैं आप, ये है किर्गिस्तान। इसकी राजधानी बिश्केक है, वहीं पर ये आ, हमला हुआ था। राष्ट्रपति हैं सादिर जपारोव। ओके, और इसके पड़ोसी देश की बात करेंगे तो ये है कजाकिस्तान, इधर उज्बेकिस्तान हो गया, ये ताजिकिस्तान हो गया, ये चाइना हो गया। ओके, हुआ ये था तेरह मई को किर्गिस्तान और इजिप्ट के जो स्टूडेंट थे उनके बीच लड़ाई हो गई थी। ये वीडियो वायरल हो गया था और कुछ गलतफहमी पैदा हुई कि पाकिस्तानी स्टूडेंट ने मारपीट की है। फिर वो हमला जो है ना, वो पाकिस्तानी और हिंदुस्तानी यानी भारत के बीच जो स्टूडेंट रहते हैं वो एक ही साथ रहते हैं, एक ही बिल्डिंग में, बांग्लादेश, पाकिस्तान और भारत के, तो वहाँ पर भी हमला हो गया था। तो उसके बाद भारत सरकार की ओर से ये एडवाइजरी जारी किया गया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। फ्रांस ने अपने नियंत्रण वाले द्वीप न्यू कैलेडोनिया में मई 2024 में हिंसक प्रदर्शन के बाद आपातकाल लागू किया। तो ये किस महासागर में स्थित है, कहाँ पर स्थित है ये? आंसर का इसका प्रशांत महासागर, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है। फ्रांस जो है कहाँ पर है? फ्रांस तो यूरोप में है, ठीक है। और ये अटलांटिक महासागर में के पास में स्थित है ये फ्रांस, लेकिन न्यू कैलेडोनिया जो है वो प्रशांत महासागर में, ठीक है। देखिए यूरोप के बाहर तेरह फ्रेंच टेरिटरी है फ्रांस का, ठीक है। फ्रांस तो यहाँ पर है वर्ल्ड मैप में, लेकिन ये जो रेड कलर में जो घेरा हुआ दिख रहा है ना, ये सारे के सारे फ्रांस की ही टेरिटरी है। मतलब इतने सारे जगहों पर फ्रांस की सत्ता चलती है अभी भी। तो उसी में से एक है न्यू कैलेडोनिया, जो कि यहाँ पर स्थित है, न्यू कैलेडोनिया है, और वहीं पर ये इस तरह की वारदात हुई है। न्यू कैलेडोनिया की राजधानी है नोमिया। एक बार इस तरह से भी मैप पर लेके चलते हैं, प्यारा भारत रहा अपना। अब चलते हैं फ्रांस जो कि यूरोप में है, और फिर अब चलेंगे हम लोग प्रशांत महासागर की ओर। वहाँ पर न्यू कैलेडोनिया प्रशांत महासागर में आप देखेंगे कि यहाँ पर इस जगह पर है, ठीक है, ये है ऑस्ट्रेलिया, ओके। तो यहीं पर यह घटना हुई है। क्यों ऐसा हुआ है? क्योंकि वहाँ फ्रांस ने ये नियम में बदलाव किया कि यहाँ पर जो भी बस रहे हैं फ्रांस के लोग, उनको भी मतदान का अधिकार मिलेगा। तो इससे यहाँ के जो स्थानीय हैं उनको लगा कि हम तो अल्पमत में जा रहे हैं और हम हमारी जो प्रतिशत में आबादी है वो कम हो जाएगी परसेंटेज में, क्योंकि बाहर से फ्रांस से लोग ज़्यादा आ जाएंगे और हमारी जो बात है वो वहाँ की सत्ता में नहीं चल पाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और एनवायरनमेंट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेंगे। उससे पहले बताऊं कि इसका PDF हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल है, तो आप वो डाउनलोड कर पाएंगे Sarkari Job News ऐप के ज़रिए। जिन लोगों ने मेंबरशिप लिया हुआ है, मात्र सौ रुपया डेढ़ सौ रुपया भी प्राइस है, बहुत ही छूट चल रही है अभी कुछ ही दिनों के लिए। और इसके ज़रिए आप अगले छः महीने तक या एक साल तक का भी प्लान है उसमें, और पिछले दो साल के भी कंटेंट आपको मिल जाएंगे, PDF, टेस्ट, वीडियो और संबंधित एग्जामिनेशन टेस्ट सीरीज भी देते हैं हम लोग। देखिए ज़रूर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरा दिया हुआ डिटेल में, और ऐप डाउनलोड कर सकते हैं आप, ठीक है, Sarkari Job News का गूगल प्ले से। चलिए आगे बढ़ेंगे और अब क्वेश्चन लेंगे एनवायरनमेंट से रिलेटेड। क्वेश्चन होगा, किस उत्तरी अमेरिकी देश में प्रचंड गर्मी की वजह से दुर्लभ प्रजाति के हाउलर बंदर वो पेड़ों से गिरकर मरने के मामले सामने आए हैं, मतलब गिर गए और मर गए। आंसर होगा मैक्सिको। मैक्सिको में ये दुर्लभ प्रजाति के बंदर हैं। मैक्सिको ले चलते हैं फिर और बताते हैं हम आपको। प्यारा भारत है, मैक्सिको कहाँ है? उत्तरी अमेरिका महादेश में है। और ये रहा उत्तरी अमेरिका, इधर वाला दक्षिणी अमेरिका है। उत्तरी अमेरिका में ये है मैक्सिको, अमेरिका के ठीक बगल में है।
ओके, और ये पड़ोसी देश एक तो अमेरिका हो गया, दूसरा ग्वाटेमाला और बेलीज भी है। तो मैक्सिको में इस इलाके में ये बंदर जो है ना वो रहते हैं, हाउलर मंकीज़। हालांकि वो मंकीज़ इधर भी हैं, दक्षिणी अमेरिका के भी कुछ देशों में है, लेकिन बहुत सीमित मात्रा में है। तो गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, उसकी वजह से डिहाइड्रेशन हो रहा है और पेड़ों से गिर रहे हैं, गिर के मर जा रहे हैं। पचासी से अधिक बंदरों की मौत हो चुकी है। लुप्त प्राय ये प्रजाति के बंदर हैं, इसलिए महत्वपूर्ण है आपके एग्जामिनेशंस के लिए। ये खूंखार होते हैं और तीन फीट लंबे होते हैं ये। अगला क्वेश्चन, आधुनिक इतिहास में अपने सभी ग्लेशियर खोने वाला ऐसा पहला देश कौन सा बन गया है? आंसर का वेनेजुएला। ठीक है, वेनेजुएला ये दक्षिणी अमेरिका में कैरेबियन सागर और अटलांटिक महासागर की सीमा पर स्थित एक देश है वेनेजुएला। तो वहाँ वो ऐसा देश बन गया है जो कि जिसने अपने उसके सारे पिघल गए ग्लेशियर। अब इसी से रिलेटेड क्वेश्चन होगा कि उसका आखिरी ग्लेशियर जो पिघल गया उसका नाम क्या था? आंसर का हम्बोल्ट। क्या नाम है? हम्बोल्ट। ठीक है, तो ये ग्लेशियर कभी हुआ करता था, अब कुछ बर्फ बचा है और वैज्ञानिकों ने इसको ग्लेशियर की परिभाषा से परिभाषा से हटा दिया। मतलब अब ये ग्लेशियर नहीं कहा जाएगा, केवल बर्फ का कुछ टुकड़ा कहा जाएगा जो कि वहाँ पर स्थित है और वो भी कुछ दिनों में पिघल जाएगा। और ऐसा क्यों हुआ है? ऐसा हुआ है ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, और ग्लोबल वार्मिंग के साथ साथ जो अभी अल नीनो आया था उसकी वजह से भी ये हुआ है। ठीक है, तो ये एंडीज पर्वत श्रृंखला जो है ना दक्षिणी अमेरिका में, तो उसी में वेनेजुएला में स्थित एक ये ग्लेशियर हुआ करता था। वहाँ भी चलते हैं, वेनेजुएला भी प्यारा भारत है अपना, और वेनेजुएला में जैसे मैंने बताया दक्षिणी अमेरिका में है, इधर उत्तरी अमेरिका, इधर दक्षिणी अमेरिका, और ये वाला जो है ना यहाँ पर जो अब रेड कलर में हो गया है, हाँ ये यहीं पर है। तो एंडीज पर्वत श्रृंखला यहाँ से लेकर इधर तक है और यहीं पर ये आखिरी वेनेजुएला का ग्लेशियर था जो कि एंडीज पर्वत श्रृंखला के सिएरा नवादा डी मेरिडा पर्वत है, वहाँ पर स्थित था। उसका नाम था हम्बोल्ट। क्या है? हम्बोल्ट। ओके, तो वेनेजुएला, इसकी राजधानी क्या है? इसकी राजधानी है काराकस। क्या है? काराकस। राष्ट्रपति निकोलस मादुरो। मुद्रा क्या है? वेनेजुएला बोलीवर। ओके, और पड़ोसी देश की बात करेंगे तो इधर हो गया गुयाना, ये है ब्राज़ील और ये है कोलंबिया। ठीक है, एक बार वहाँ भी चलते हैं जहाँ पर ये ग्लेशियर थे और अब उस ग्लेशियर का जो है ना नामो निशान अब ख़त्म हो चुका है इस जगह पर। ये जो ये माउंटेन रेंज देख रहे हैं वहीं पर ये ग्लेशियर हुआ करते थे। आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन लेंगे, बैंकॉक पर समुद्र में डूबने का खतरा क्यों मंडरा रहा है और थाईलैंड की मतलब थाईलैंड जो है अपनी राजधानी बदलने पर विचार कर रहा है इसकी वजह से। आंसर का समुद्र के बढ़ते जल स्तर की वजह से बैंकॉक इस सदी से पहले, इस सदी के ख़त्म होने से पहले डूब जाएगा, ऐसी आशंका बताई जा रही है। समुद्र का जो जल स्तर बढ़ रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है और इससे पहले वाले क्वेश्चन में देखा ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं तो पानी कहाँ जा रहा है, समुद्र में ही जा रहा है, तो समुद्र का लेवल ऊपर बढ़ रहा है। इससे पहले इंडोनेशिया ने अपनी राजधानी जकार्ता जो है उसका उसको बदलने का फैसला किया था, नुसंतारा नई राजधानी बनाई जा रही है। तो अब थाईलैंड ने भी ये फैसला कर लिया है। ये है प्यारा भारत अपना। थाईलैंड जो ना वो यहाँ पर है और इसी में ये है बैंकॉक, ये वाला जो हिस्सा देख रहे हैं वो यहाँ पर ये रहा बैंकॉक। तो थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक ही है और वहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं श्रेथा थविसिन, ठीक है। और इनके भी डूबने का खतरा है, जैसे जकार्ता के मैंने उसके बारे में बताया ही, लागोस, ह्यूस्टन, ढाका, वेनिस, ये सब भी डूब जाएगा कुछ वक्त बाद। आगे बढ़ते हैं और वायरस बीमारी से रिलेटेड क्वेश्चन लेंगे। क्वेश्चन ये होगा, देश के खाद्य सुरक्षा नियामक यानी एफ एस एस ए आई ने फलों को पकाने के लिए किस केमिकल को न इस्तेमाल करने की चेतावनी जारी की है? आंसर का कैल्शियम कार्बाइड। क्या है? Calcium carbide. इसकी वजह से क्या होता है कि एसिटिलीन गैस उत्सर्जित होती है और उस उसमें क्या होता है कि आर्सेनिक और फास्फोरस के अंश होते हैं और इससे कैंसर होने का खतरा होता है। तो एफ एस एस ए आई ने तमाम राज्यों से और तमाम केंद्र शासित प्रदेशों से ये कहा है कि वो वहाँ अपने अपने राज्यों में, अपने अपने क्षेत्रों में जो अथॉरिटीज़ हैं उससे कहे कि कहीं भी कैल्शियम कार्बाइड का इस्तेमाल ना हो, उससे बहुत सारी दिक्कतें हो सकती हैं, कैंसर के अलावा बहुत सारी और भी समस्याएं हो सकती हैं। अगला क्वेश्चन लेंगे हम लोग, किस देश में मानसिक पीड़ा के आधार पर 29 ईयर की युवती जोराया टेर बीक को इच्छा मृत्यु की अनुमति मिली है? आंसर होगा नीदरलैंड। नीदरलैंड, ठीक है, नीदरलैंड में ये लड़की है और उसको इच्छा मृत्यु की वो मिली है, परमिशन मिल गई है। तनाव से जूझ रही थी और इसने दो साल पहले इच्छा मृत्यु के लिए आवेदन दिया था, दो तीन साल, तीन साल पहले दिया था। इनको ऑटिज्म है, ऑटिज्म में जूझ रहे जो शख्स होता है वो खुद को चोट पहुंचाने, मारने, आत्महत्या के विचार आते रहते हैं, ठीक है। तो क्या है नीदरलैंड, नीदरलैंड कहाँ पर है, एक बार चलते हैं नीदरलैंड। ये यूरोप है और ये नीदरलैंड है, ओके।
चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। किस शीर्ष संस्था ने भारतीयों से नियमित आधार पर प्रोटीन सप्लीमेंट यानी प्रोटीन पाउडर जो होता है ना, जो जिम में लोग इस्तेमाल करते हैं, उसका सेवन से बचने की एडवाइजरी जारी की है? आंसर होगा आईसीएमआर। फुल फॉर्म क्या है आईसीएमआर का? Indian Council of Medical Research. ये कहा है इसकी वजह से क्या होता है, ये जो प्रोटीन पाउडर है वो ब्रांच चेन एमिनो एसिड से समृद्ध होते हैं और उसकी वजह से नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ का खतरा होता है। ठीक है, तो आईसीएमआर का ये कहना है। अगला क्वेश्चन लेंगे अपॉइंटमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन यानी नियुक्ति से रिलेटेड क्वेश्चन। क्वेश्चन होगा मेघालय की पहली महिला पुलिस महानिदेशक कौन बनी है? आंसर होगा इदाशिशा नोंगरांग। क्या है? इदाशिशा नोंगरांग। तो ये पहली महिला डीजीपी मेघालय की बन गई हैं और 1992 बैच की आईपीएस अधिकारी हैं। मेघालय, मेघालय की राजधानी क्या है? शिलोंग। मुख्यमंत्री कौन है अभी? कॉनराड संगमा है। अब इकोनॉमिक एक्टिविटी जो हो रही है देश में, दुनिया में, उससे रिलेटेड क्वेश्चन लेंगे, महत्वपूर्ण क्वेश्चन। आरबीआई ने केंद्र सरकार को वित्त वर्ष 2023-24 के लिए लाभांश यानी सरप्लस, अंग्रेजी में इसको कह सकते हैं डिविडेंड, उसके तौर पर कितनी रकम देने का फैसला किया है जो अब तक का रिकॉर्ड है? आंसर का 2.11 लाख करोड़ रुपए। कितना है? 2.11 लाख करोड़ रुपए। तो ये ऐतिहासिक रूप से है। आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास, उन्होंने आरबीआई बोर्ड की मीटिंग की 22 मई को और इसमें ये फैसला किया गया है। तो ये चार्ट देख रहे हैं आप, जो कि ये हाइट 2.11 लाख करोड़ रुपए का ये गया है, सबसे ज़्यादा इतिहास में सबसे ज़्यादा दिया गया है। और ऐसा आरबीआई का कहना है कि चूंकि हमारे पास जो इनकम है वो बढ़ोतरी हुई है, और वो इनकम बढ़ोतरी कैसे हुई है, वह ये कि फॉरेन एक्सचेंज आरबीआई ने बहुत सारा जमा किया हुआ था और फॉरेन एक्सचेंज की कीमत बढ़ गई, यानी रुपए की कीमत घट गई, तो उसे ये मान लिया गया कि हमारे पास इनकम बहुत ज़्यादा हुआ है और फिर ये ऊंचाई तक ये केंद्र सरकार को देने का फैसला किया आरबीआई ने। और आपको ख़ास बात बताऊं कि इस पर बहुत सारे अर्थशास्त्रियों ने आपत्ति भी जताई है कि आप इस तरह से कैसे कैलकुलेट कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, किस भारतीय कंपनी ने मई 2024 में श्रीलंका में यूपीआई सुविधा को लॉन्च किया? आंसर होगा फ़ोन पे। फ़ोन पे ने ये शुरू किया है और इसके लिए श्रीलंका की कंपनी है लंका पे, लंका पे उसके साथ डील साइन की। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं, डिफेंस रिलेटेड क्वेश्चन, और इसका PDF भी अवेलेबल है, जिन लोगों ने मेंबरशिप लिया हुआ है या जो ले लेंगे तो वो डाउनलोड कर पाएंगे PDF इसका। और इस मेंबरशिप के ज़रिए daily, weekly, monthly, quarterly, yearly PDF होता है। कई तरीके के PDF होते हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। वन लाइनर भी होता है, एमसीक्यू भी होता है और एमसीक्यू नोट्स भी होता है आपके एग्जामिनेशन के लिए। तो डिफेंस रिलेटेड क्वेश्चन होगा Indo Russian Rifles Private Limited यानी IRRPL। तो उसने मई 2024 तक सत्ताईस हज़ार A K two zero three assault राइफलें भारतीय सेना को सौंपी है। तो ये किस राज्य में स्थित है? आंसर होगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के अमेठी में स्थित है ये, ठीक है। तो और ये क्लाशनिकोव करसन एक कंपनी है, रशियन कंपनी है, तो उसी ने ये डिज़ाइन किया था। अमेठी में फैक्ट्री है। अगला क्वेश्चन लेते हैं इवेंट से रिलेटेड क्वेश्चन ये होगा, मासिक धर्म महोत्सव 21 मई 2024 को शुरू हुआ, तो इस बार ये कितने देशों में मनाया जा रहा है? आंसर होगा 11 देशों में। आ, ये कार्यक्रम देश के 15 राज्यों में आयोजित हुआ है और देश के 33 संगठन इसमें शामिल हुए हैं इस बार, और 11 देशों में ये आयोजित किया गया है एक सप्ताह तक। स्पोर्ट्स से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेंगे हम लोग। क्वेश्चन होगा, इंग्लिश प्रीमियर लीग यानी ईपीएल की लगातार चौथी बार चैंपियन कौन सी टीम बनी है? आंसर होगा मैनचेस्टर सिटी। ठीक है, तो 19 मई को उसने ये इतिहास रच दिया है। अगला क्वेश्चन, एलोडा कप 2024 में भारतीय बॉक्सर निक, निखत, निखत जरीन ने कौन सा मेडल जीता? आंसर होगा गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, एलोडा कप उसमें मुक्केबाज भारतीय। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस महिला टेनिस खिलाड़ी ने इटालियन ओपन 2024 खिताब जीता? आंसर होगा ईगा स्विटेक। ठीक है, पोलैंड की हैं ये, और 18 मई को उन्होंने ये तीसरा इटालियन ओपन खिताब जीता है। अगला क्वेश्चन, किस पुरुष टेनिस खिलाड़ी ने इटालियन ओपन 2024 खिताब जीता? आंसर होगा अलेक्जेंडर ज्वेरेव। अलेक्जेंडर ज्वेरेव ये जर्मनी के ये खिलाड़ी हैं और इन्होंने टेनिस का ये टूर्नामेंट जीत लिया है। अगला क्वेश्चन लेंगे, किस दक्षिणी अमेरिकी देश को पहली बार फीफा महिला वर्ल्ड कप की मेजबानी मिली है? पहली बार आंसर होगा ब्राज़ील को। वहाँ पर पहली बार महिला वर्ल्ड कप होगा फीफा का। ओके, तो 17 मई को ये वोटिंग हुई और उसी में ब्राज़ील को चुना गया है। देखिए, दुनिया में फुटबॉल वर्ल्ड कप फीफा के द्वारा जो आयोजन हुआ था, शुरुआत वो उन्नीस सौ इक्यानवे, नाइनटीन नाइन्टी वन में शुरू हुआ था, पहली बार चीन में आयोजित किया गया था। ठीक है, तो ये ब्राज़ील में आयोजित होगा। ब्राज़ील की राजधानी क्या है? ब्रासीलिया है और राष्ट्रपति लूला डी सिल्वा है। मुद्रा है वहाँ की ब्राज़ीलियन रियल। अब अवार्ड से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेंगे। क्वेश्चन होगा यहाँ पर, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई सफलतापूर्वक करने वाली सबसे कम उम्र की भारतीय पर्वतारोही कौन बन गई है? आंसर होगा काम्या कार्तिकेयन। ठीक है, इसको मैंने अवार्ड में ही डाल दिया क्योंकि ये एक अवार्ड के समान है, एक रिकॉर्ड बन गया है। ठीक है, क्या नाम है? काम्या कार्तिकेयन। बारह साल, बारह, बारहवीं कक्षा में पढ़ती हैं, बारहवीं कक्षा में पढ़ती हैं, ट्वेल्थ क्लास में, और मात्र 16 साल की हैं। उनके पिता हैं इंडियन नेवी में ऑफिसर कमांडर एस कार्तिकेयन। तो उनके साथ 20 मई को इन्होंने माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की है। माउंट एवरेस्ट कितना ऊंचा है, यहाँ पीक पॉइंट कितना है, उनचास मीटर, 8849 मीटर, या फिर फीट में कहेंगे तो 29,032 फीट होता है। अगला क्वेश्चन लेंगे, माउंट एवरेस्ट को फतह करने वाली सबसे उम्र दराज यानी ओल्डेस्ट महिला कौन बनी है अभी हाल ही में? तो आंसर होगा ज्योति रात्रे। क्या नाम है? ज्योति रात्रे। 55 ईयर की उम्र में उन्होंने उस 19 मई को 19 मई को विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की है। ठीक है, भारत की ये सबसे उम्रदराज महिला है और दुनिया की ऐसे दूसरी महिला है। अगला क्वेश्चन, अपना ही रिकॉर्ड तोड़कर सबसे ज़्यादा तीसवीं बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने का नया रिकॉर्ड किसने बनाया? आंसर होगा कामी रीता शेरपा। क्या नाम है? कामी रीता शेरपा। तो इस साल यानी 2024 में उन्होंने दो बार चढ़ाई कर ली और अपना ही रिकॉर्ड तोड़ते हुए तीसवीं बार उन्होंने ये चढ़ाई पूरी की है। ऐसा अभी दुनिया में किसी ने नहीं किया। अगला क्वेश्चन लेंगे, किस भारतीय मूल के वैज्ञानिक को खगोल विज्ञान यानी एस्ट्रोनॉमी में एस्ट्रोनॉमी के लिए आ, अमेरिका का प्रतिष्ठित शॉ अवार्ड 2024 के लिए चुना गया? आंसर होगा Srinivas R R Kulkarni. Srinivas R Kulkarni. तो उनको नवंबर में हांगकांग में ये अवार्ड दिया जाएगा। ये अमेरिका ने अवार्ड है और इनको अवार्ड क्यों दिया जा रहा है? मिली सेकेंड पल्सर, गामा किरण विस्फोट, सुपरनोवा और अन्य जो खगोलीय पिंड हैं उन सब की खोज के लिए ये अवार्ड दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस साहित्यकार को वर्ष 2024 में साहित्य अकादमी फेलोशिप से सम्मानित किया गया? आंसर होगा रस्किन बॉन्ड। क्या नाम है? रस्किन बॉन्ड प्रख्यात अंग्रेजी के साहित्यकार हैं। और किसने ये अवार्ड दिया? तो साहित्य अकादमी के अध्यक्ष हैं, कौन है? माधव कौशिक। तो उन्होंने बॉन्ड के घर पर जाकर शिमला में ये अवार्ड दिया है। अब इंडेक्स यानी सूचकांक से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेते हैं। विश्व आर्थिक मंच के यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक 2024 में भारत की रैंकिंग क्या है? आंसर होगा thirty ninth, thirty ninth ranking है। एक सौ उन्नीस देशों को शामिल किया गया था, उसमें 39 भारत की रैंकिंग है। तो टॉप 10 ये देखते हैं यहाँ पर, नंबर 1 अमेरिका है, फिर स्पेन, फिर जापान, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, ये सारे देश हैं टॉप 10। ठीक है, तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने ये इंडेक्स जारी किया है, करीब 3 साल बाद ये इंडेक्स जारी किया। अब साइंस एंड रिसर्च से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन के लिए, और पसंद आ रहा हो लाइक बटन दबाइए, शेयर कीजिए दोस्तों को, मित्रों को। क्वेश्चन होगा, अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारतीय टूरिस्ट कौन बन गए? यहाँ पर सवाल महत्वपूर्ण है, ध्यान दीजिएगा। भारतीय, भारतीय टूरिस्ट कौन बन गए हैं? आंसर होगा इसका गोपी थोटाकुरा। क्या नाम है? गोपी थोटाकुरा। तो वो बन गए हैं। और जेफ बेजोस जो कि अमेजन के संस्थापक हैं, अमेजन जो ई कॉमर्स वेबसाइट है, उसके संस्थापक जेफ जेफ बेजोस, तो उनकी एक कंपनी है उसका नाम है ब्लू ओरिजिन। तो उसी ने उन्नीस मई को छः लोगों को अपने रॉकेट न्यू शेपर्ड, रॉकेट का नाम है न्यू शेपर्ड, तो उसे स्पेस में भेजा था और उसमें ये भारतीय टूरिस्ट भी थे। ठीक है, भारतीय टूरिस्ट भी थे ये गोपी थोटाकुरा, नाम ध्यान में रखना है। ओके, तीस साल के हैं मात्र, आंध्र प्रदेश के मूलतः हैं, भारतीय नागरिक हैं। आ, ये देखिए आप, ये वीडियो भी देख रहे हैं आप, इस तरह से अंतरिक्ष में थे। अगला क्वेश्चन लेते हैं, इससे रिलेटेड क्वेश्चन, महत्वपूर्ण क्वेश्चन। अंतरिक्ष में जाने वाले सबसे उम्रदराज व्यक्ति कौन बने जिन्होंने 90 वर्ष की उम्र में मई में अंतरिक्ष की यात्रा की? आंसर होगा एड ड्वाइट। क्या नाम है? एड ड्वाइट। तो ये बने हैं 19 मई को, जो छः लोगों के साथ यात्रा की थी। ये पहले भारतीय टूरिस्ट भी थे उसमें, उन्हीं के साथ ये भी थे। 90 साल की उम्र में इन्होंने यात्रा की है, गजब। अब निधन से रिलेटेड क्वेश्चन लेंगे, महत्वपूर्ण क्वेश्चन। डॉक्टर पॉल पार्कमैन, उनका निधन हो गया 7 मई 2024 को। तो उन्हों-, उन्होंने किस वायरस की पहचान कर वैक्सीन बनाने में प्रमुख भूमिका निभाई थी? आंसर होगा इसका रूबेला। क्या है? रूबेला। रूबेला वायरस की पहचान करने और वैक्सीन बनाने में कामयाबी हासिल की थी और इसकी वजह से अमेरिका में जो एक महामारी सा फैला हुआ था उस पर काबू पाया जा सका था। रूबेला को जर्मन खसरा भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, किस आइसक्रीम ब्रांड के संस्थापक रघुनंदन कामत का निधन हो गया? Answer natural ice cream. Okay, natural ice cream. अगला क्वेश्चन लेते हैं हम लोग, किस राज्य के पूर्व उप उप मुख्यमंत्री, डिप्टी चीफ मिनिस्टर, पूर्व डिप्टी चीफ मिनिस्टर कहेंगे हम, सुशील कुमार मोदी, उनका निधन हो गया तेरह मई 2024 को। आंसर होगा बिहार। ठीक है, कैंसर की वजह से निधन होगा एम्स न्यू दिल्ली में। 72 ईयर के थे, बीजेपी के सीनियर लीडर थे और तीन दशक का उनका करियर था राजनीति का। पहली बार 1990 में वो एमएलए बने थे, विधायक बने थे और मुख्यमंत्री रहे थे 2005 से 2013 और 2017 से 2020 तक बिहार के। ओके, पूर्व उप मुख्यमंत्री। अगला क्वेश्चन लेते हैं, प्रसिद्ध बैंकर नारायण वाघुल का निधन हो गया 18 मई 2024 को। तो किस बैंक के चेयरमैन रह चुके थे? आंसर का आईसीआईसीआई। हालांकि एक और बैंक, बैंक ऑफ इंडिया में भी वो काम कर चुके थे अध्यक्ष प्रबंध निदेशक के तौर पर, और आईसीआईसीआई के वो चेयरमैन बने थे 1985 में और 2010 में इनको पद्मश्री अवार्ड मिला था। अगला क्वेश्चन लेते हैं, मालवा की मीरा के नाम से मशहूर साहित्यकार मालती जोशी का निधन हो गया 15 मई 2024 को। तो उन्हें किस वर्ष पद्मश्री अवार्ड मिला था? आंसर होगा 2018। तो ध्यान रखिएगा मालवा की मीरा। ओके, अगला क्वेश्चन, किस राज्य की पूर्व राज्यपाल डॉक्टर कमला बेनीवाल का निधन हो गया 15 मई 2024 को? आंसर का उपरोक्त सभी, यानी गुजरात, त्रिपुरा और मिजोरम तीनों की राज्यपाल रह चुकी थी। 97 ईयर की थी, राजस्थान से थी, भारत छोड़ो आंदोलन में भी इन्होंने हिस्सा लिया हुआ था। अब योजना से रिलेटेड यानी स्कीम से रिलेटेड क्वेश्चन लेंगे। भारत और इनमें से किस देश के बीच में 2024 के अंत तक वीजा फ्री टूरिस्ट एंट्री पर सहमति बनी है? आंसर का रूस। ठीक है, तो जून में इस पर फाइनल बातचीत होना है और इस साल के अंत तक इस पर डिसाइड हो जाएगा कि भारत से लोग बिना वीजा के यानी केवल पासपोर्ट के साथ ही रूस जा सकेंगे, यात्रा करने के लिए, पर्यटन के लिए जा सकेंगे। रूस, रूस की राजधानी क्या है? मास्को। राष्ट्रपति कौन है? Vladimir Putin. प्राइम मिनिस्टर कौन है वहाँ के? मिखाइल मिशुस्तिन। क्या है? मिखाइल मिशुस्टिन। मुद्रा है रूबल। अब इस वीडियो के आखिरी स्टेज में हम लोग पहुंच चुके हैं और दिवस से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेंगे। अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस कब मनाया जाता है? आंसर का 21 मई को। कब? 21 मई को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? आंसर का 22 मई को, बायोडाइवर्सिटी डे। और थीम क्या है? योजना का हिस्सा बने, be part of the plan, ये है थीम। अगला क्वेश्चन लेंगे, विश्व कछुआ दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 23 मई को। और थीम क्या है? आओ पार्टी करें, लेट्स पार्टी, ये इस बार की थीम है टर्टल डे की। अगला क्वेश्चन, आतंकवाद विरोधी दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 21 मई को, पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की पुण्यतिथि पर ही मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, विश्व मधुमक्खी दिवस कब मनाया जाता है? होगा 20 मई। और थीम क्या है इस बार की? थीम है मधुमक्खी का युवाओं के साथ जुड़ाव, ये है थीम इस बार का। अगला क्वेश्चन, विश्व एड्स वैक्सीन दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 18 मई को। ठीक है, आ, ये वैक्सीन अभी बनाई जाने की कोशिश हुई है, आ, कुछ हद तक बीमारी को कंट्रोल करता है, उसे ऐसा नहीं कि वैक्सीन लेने के बाद मरीज को बीमारी ना हो। ये एच आई वी से होता है एड्स, ठीक है, तो ये है दिवस। अगला क्वेश्चन लेंगे, विश्व माप विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 20 मई को। और इस बार की थीम क्या है 2024 की? वह है हम एक टिकाऊ कल के लिए आज को मापते हैं। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 18 मई को। और इस बार की थीम क्या है? थीम है शिक्षा और अनुसंधान के लिए संग्रहालय, museum for education and research, ये है इस बार की थीम। अगला क्वेश्चन लेते हैं, होमोफोबिया, ट्रांसफोबिया और बीफोबिया के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 17 मई को। ठीक है, तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स सुबह 9 बजे और Monday to Saturday daily video, daily current affairs video live हम लोग आते हैं, उसे भी देखिएगा ज़रूर। डेली का सुबह 9 बजे एकदम ध्यान रखना है आपको। तमाम एग्जामिनेशन जितने भी हो रहे हैं उन सब में बहुत काम आने वाला है। Okay, bye.